तो मैं उस सबसे ज्यादा सौबा की सली कभी को इस माइक पर आमंत्रित करता हूं वो सौबा की सली हुआ करता है उदेपुरा से हमारे बीट में हास्चे का धुआदार कभी जोड़दार तालियों से आमंत्रित करें सुभाम फार्था हालो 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 हुआ है तेरे पेरों में कुछ लगवाया गी वच्वन से इसा है हम नहीं हाइट देखके मेरों को बड़ा अश्यरी हो रहा है माँ नरम्दा के आचल में बशे ओदेपुरा से मैं सबसे लंबी दूरी ते करके आपके बीच में आया हूँ माइश आ बहुत अच्छा संचलन कर रहा है, वो बता रहे थे कि उनको अंग्रेजी कमाती है फिर उनने बता है कि मंच पर बहुत सारे आइटम है अब उनको पता नहीं क्या आता है क्या नहीं आता लेकिन मुझे हिंदी जादा आती है तो मैं बता दूँ कि बस आइटम को ह माल कहते हैं अच्छा ये इतने ही लोगों के समझ में आई थी कि आजल से आया हूं तो बंग्दियां परके मुस्तुरू करना चाहता हूं कहता हूं कि जो सच है वो बात सरवदा कहेंगे हम कभी हैं ये हमारी नैतिक जिम्मेदारी है और जवाबदारी है कि हम सच बोलें कहीं या कहीं शिर्फ हम से उम्मीद है वजना अखवारों के हाला तो आप देख रहे हैं तब मैं कहता हूं अच्छा अखवार में क्या होता है हमारे यह कहा जाता कि पत्रकारिता जो है वो लोगत तंत्र का चौथा इस्तंब है और जिस तरह की बातें वहां आजकल हो रही है ऐ एक पार मेरे साथ आगे हैं कि अधार लगा है रम्दा मया की रहे हैं रम्दा मया की बहुत सारे लोग अभी यह सोच रहा हूंगे कि यहां पर हो क्या रहा है और यह सब चल क्या रहा है मैं भी सच बता हूँ भाई सब मैं यही शोच रहा हूं कि इतने लोग यहां पर आ के कोशिष करते हैं मैं पराम करता हुँ आपंस अभी शनातन परंपरा में 33 देवी देपता है कोई भी काम हो कोई वी पूज़न विधान हो लेकिन सबसे पहले भागवान गरे इसको पूजा जाता है उसके बाद किशी दूफरे देपता का नंबर आता है मंच पे इतने सारे कभी हैं लेकिन सबसे पहले अपन है चाहे कुछ भी हो जाए अपने बाद इनका नंबर आएगा तो मैं आपको परणाम करता हूँ इन दोर बहुत अच्छा सहर है साफ मामले में पूरी देफर दुनिया में अपनी अलग पहचान रखे हैं लेकिन मुझे इन दोर आके ही पता चला कि जो किर्केट का बैद होता है बल्ला पूरी देफर दुनिया में उसे गेंद पर मारा जाता है लेकिन दोर आके पता चला कि जरूए परने पर उसे निगम के क प्रमचारियों को जिन्धिकी में कभी भी तरक्की हो तो मोधी जीज प्रफ से ने ट्रेन की अंदर रेल की अंदर चाय बेची। बुरापे में उने पूरी रेल बेच दी, इसे कहते हैं बिकार, ये इतने ही लोगों को समझ में है, मोधी जी का तो मामला आला जा बाइशा, मैं क्या बता हूँ, लेकिन गजब की इक्षा सक्ती है उनके अंदर, इक्षा सक्ती अंदर हो वेक्ती के तो वो राफ्ते निकाल लेता है, किसी भी तरह से, मोधी जी ने नोत बंदी करी, अच्छा मोधी जी के मामले ऐसे लगें कि उनने खंसार के नीती नियम भी बदल दिये, भाई शाब बता रहते हैं, यहां पर बड़े बज़र्गों को घर परिवार में शिखाया गया है, आदमी और माया का गजब गजब तरह के योजनाया वो निकाल देते हैं, यह पंकज भी यह बकील आजमी है, एक कभी सम्मेदाना मुझे तीन साल पहले तो इनने जीम में से गुलाबी सा कागज निकाला, बाद में मुझे पता चला कि वो दोहजार का नोत था, तो इनने मुझे पता है, मैंन कुल जो, वैँ जो, देखा विखे विशेक्ता है, मैंने का वाई शाहरा बताए, आरे बोले क्लर बदलता है, रंग छोडता है, अस नोत सममेदाना मुझे तो धिरे घाय हो जागा गई, यह पता है, वने के सथा and पता है, मैंने लूदी जी ने घजब खिर दिया कर दिया सुखी इस लिए हूँ क्योंकि मैं भी तख पूरी तहां को आ रहा हूँ और यहां जितने मेरे नौजवान बैसे हैं मैं आप सबसे कहना भी चाहता हूँ जी प्लाट होन के कमी है तू का मकान बनाएगा और कोई बनने के अपने बागए बागए बाग में तो अपने लगखान ऐसे है कि अपनी होनी भी नहीं है मुझको पता है तो मेरे यहां जितनी नौजवान है मैं आप सबसे कहना जाता हूँ जिन्दगी में हमें खुश रखा करो पता नहीं किस दिन साधी हो जाए और खुश इसलिए भी रहा करो भाईजाब क्योंकि रुलाने के लिए तो आपके रिष्टदारी बहुत है परियां आप खुश रहो आनंदित रहो तो मैं वो मोदी जी की बाद आपको बता रहा था गर्यप का मामला है तीन में पहले देवास के कभी संबिलन में हम राहुल भिया और पंकज भिया कारेकरम के पहले एक जगे चाय की ने गए तो जो चाय बना रहा था उसमें चाय वाले ने वहां लिखके रखा था अधरक और एलाईची की सुद्ध चाय तो मैंने उससे हुँ ही पूछ लिया मैंने का यार भाई अधरक वगरा दालता भी है या सिर्फ लिखके रखा है उपने जो जवाब दिया वह दिया आप समझ जान तो फिर इसका भी संबिलन को कभी संबिलन बनाना अधरक वगरा दालता भी है या सिर्फ लिखके रखा है वो बोला भीया हर चाय वाला जूता धोरी ना होता है अधराम करता हूँ अब तो हम लोग ने चाय की चाय पीने के वाद क्या हुआ पंकच भी जा ने चाय का कप शीधा रख दिया अब हमारे राहूल भीया का नंबर आया इनने क्या करा चाय पीने के वाद चाय का कप उल्दा रख दिया अब मेरा नंबर आया अब मैंने पोचा मैंने बशी आती है जिससे चाह पीते हैं उससे चाह कखा नके तिर्छा करा है। अच्छा ये बाइशा बता रहे हैं जो नोजवान दोफ थे इनके साथ बहुत ऐसा होता है अच्छा ये बहुत साथ फेश्बुक आगया है नहीं तो आप सब के जमाने में पत्र चलते थे तो पत्र ये कहीं दोके से किसी के हाथ लग जाते तो कसम से भाईशा वैसा लगता था जैसे कि वह ये अपना आकरी होने वाला लेकिन अब तो फेश्बुक वाटसप पे सब कुछ हो जाता है दिन राच चैटिंग चलती है तो मैं चार पंगपी यहीं से परता हूँ कहा कि जर्दा गांजा चरस ना अफीम निकला इनसे मेरी ह कि अवर्दाएं जो कि यहीं से यहां रखा दर्दो हो जाता है यहां रखा दर्दो अब दो दॉक्तर के इनसे बिश्वारी बात में उसका एक रहा है तो पता चला कि उसकी उंगली में ही फैक्ट्छ़ था इस तारहे कि तो मरीज होते हैं बहुत बहुत साद्ड़ बढ़ मुझे बीमार करने वाला खुद हकीम निकला अब पंक्तिया फुन्ना मुझे बीमार करने वाला खुद हकीम निकला सलमा समच के जिससे मैंने कूम करी बाते हैं मुलाकात बाले जिनको सलीम निकला वाप्या समच